गुड मॉर्निंग क्लास आज की क्लास में हम आगे का चैप्टर के आगे का पढ़ेंगे कि अब तक हमने पढ़ा था कि अक्षर क्या है, उसका महत्व क्या है और किस प्रकार से पहले माना जाता था कि अक्षर जो है ईश्वर की देन है। लेकिन धीरे धीरे अब हमको ये पता है कि कौन सी भाषा और क्या इतिहास है, ये सब कुछ हमें लिखित रूप से उपलब्ध है। तो आगे पढ़ रहे हैं, प्रागैतिहासिक मानव ने सबसे पहले चित्रों के ज़रिए अपने भाव व्यक्त किए। तो जो आदि मानव हुआ करते थे, वो क्या करते थे? चित्रों के माध्यम से, चित्रों के माध्यम से अपने भाव व्यक्त करते थे। तो जो उनको लगता था चित्रों को देखकर, वो उनको व्यक्त करते थे। जैसे पशुओं, पक्षियों, आदमियों आदि के चित्र। तो यही बता रहे हैं कि किस प्रकार से पशु पक्षियों और आदमियों के चित्र के माध्यम से वे अपने मन के भावों को व्यक्त करते थे। इन चित्र संकेतों के बाद में भाव संकेत अस्तित्व में आया और जब चित्र संकेत के माध्यम से सब समझने लगे, तब भाव भाव मतलब उसमें क्या भाव है, दुख का, सुख का, खुशी का, इस प्रकार के भाव को समझने लगे। जैसे एक छोटे वृत्त में चहुं ओर किरणों के धोतक रेखाएँ खींचने पर वह सूर्य का चित्र बन जाता है। तो जैसे एक चित्र के बारे में कहा जा रहा है, एक चित्र के बारे में इसमें चर्चा की जा रही है कि उसको देखकर हम कैसे सोचें। तो बाद में यही चित्र ताप या धूप का द्योतक बन गया, मतलब एक पहचान बन गया। तो सूर्य के चित्र को देख के समझ आता है कि गर्मी और धूप ये कितना है, किस प्रकार का है। इस तरह अनेक भाव संकेत अस्तित्व में आए और धीरे धीरे ऐसे ही और भी बहुत सारे भाव जो संकेत के माध्यम से प्रकट किए गए वो सामने आए। तब जाकर काफ़ी बाद में आदमी ने अक्षरों की खोज की। तो इसके बाद क्या हुआ, जब भाव के माध्यम से, चित्र के माध्यम से समझने लगे तो उसके काफ़ी समय बाद आदमियों ने अक्षरों की खोज की। अक्षरों की खोज के सिलसिले को शुरू हुए मुश्किल से छः हज़ार साल हुए हैं। तो इसकी खोज को भी ज़्यादा समय नहीं हुआ है, केवल छः हज़ार वर्ष हुआ है। केवल छः हज़ार साल अक्षरों की खोज के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई। तो अब से केवल छः हज़ार वर्ष पूर्व ही अक्षरों की खोज हुई थी और एक नए युग की, एक नया युग जो कि अक्षरों के माध्यम से अपने विचार और उस समय के साहित्य को सुरक्षित रख सका। आदमी अपने विषय में, अपने विषय अपने हिसाब किताब के लिखकर रखने लगा और वो लोग क्या करने लगे, जो उस युग की बातें थी उसे वो सुरक्षित रूप से लिख कर रखने लगे। तब से मानव को सभ्य कहा जाने लगा। तो जब मानव इतना समझदार हो गया कि उस समय की बातों को लिख कर लिख कर रखने लगा, तब उसे समझदार माना जाने लगा, सभ्य माना जाने लगा। आदमी ने जब से लिखना शुरू किया तब से इतिहास आरंभ हुआ।
किसी की कौम का इतिहास तब से शुरू होता है जब से आदमी के लिखे हुए लेख मिलते हैं। तो किसी भी धर्म जाति के जो इतिहास होते हैं वो कब से पता चलते हैं? जो लिखे हुए हमको लिखित रूप में आज प्राप्त है तो ही हमको पता है, नहीं तो हमको तो कोई आके नहीं बताता ना। कहीं लिखा हुआ है इसलिए हमको हर धर्म का इतिहास पता है। उनके इस प्रकार इतिहास के शुरू हुए मुश्किलों से छः हज़ार साल हुए हैं। उनके पास का, उनके उनके पहले उनके पहले के काल को प्रागैतिहासिक काल यानी इतिहास के पहले का काल कहा जाता है। तो जो छः हज़ार वर्ष है जब से हम अक्षर का ज्ञान हुआ और लिखित रूप से रखने लगे, तो उसके पहले के काल को किस क्या कहते हैं? प्रागैतिहासिक काल। अतः हम देखते हैं कि यदि आदमी अक्षरों की खोज नहीं करता तो आज हम इतिहास को न जान पाते। तो ये स्पष्ट है कि अगर अक्षरों का खोज ही नहीं होता तो कुछ लिखित रूप से होता ही नहीं, तो हम किसी प्रकार से उसको जान भी नहीं पाते। हम यह न जान पाते कि पिछले कुछ हज़ार सालों में आदमी किस प्रकार रहता था। हमें कुछ भी नहीं पता होता कि पहले आदमी कैसे रहते थे, क्या खाते थे, कैसे घरों में रहते थे, किस प्रकार का उनका जीवन हुआ करता था। ये हमको कहीं लिखा हुआ मिला तो हमने पढ़ा, तभी हमें यह सब बातें पता चली। क्या क्या सोचता था, कौन कौन राजा हुआ करते थे, जो भी इतिहास की बातें हैं वो हमें कुछ भी नहीं पता होती। कैसे पता नहीं होती? हम तो केवल आज को देखते, जो हमारे सामने है उसको हम अच्छे से देख पाते, समझ पाते। हमको क्या मालूम कि हमारे पहले क्या हुआ। तो ये लिखित रूप से संचित किया गया है, इसलिए हमें ये सब कुछ ज्ञात है। तो अक्षरों की खोज मनुष्य की सबसे बड़ी खोज है। अक्षरों की खोज करने के बाद मनुष्य अपने विचारों को लिखकर रखने लगा और जैसे इसने विचारों को लिखना शुरू किया तो वो सुरक्षित रहने लगे, तो आगे की पीढ़ी उसे पढ़कर उस चीज़ के बारे में जानने लगी। पिछले छः हज़ार सालों में मानव जाति की तेज़ी से विकास हुआ और पिछले छः हज़ार सालों से ही इस अक्षर के जानने के बाद तेज़ी से विकास होने लगा। यह महत्व है अक्षरों का और उनसे बनी हुई लिपियों का। तो यही महत्व होता है अक्षर का और उनसे बनी हुई लिपियों का। मतलब लिपि क्या होती है? जिन हम वर्ण चिन्हों के माध्यम से लिखते हैं उसे कहते हैं लिपि। तो अलग-अलग भाषाओं की अलग-अलग लिपियाँ हुआ करती हैं। अतः हम सबको अक्षर की कहानी मालूम होनी चाहिए। तो यही कह रहे हैं कि हम सबको क्या है, अक्षर की जो कहानी है वो पता होनी चाहिए कि अक्षर कब आया, तो कितने साल पहले से मानव को इसका ज्ञात हुआ, कब मानव ने जाना कि अक्षर ज्ञान क्या है और क्यों ज़रूरी है, क्यों आवश्यक है।
तो आज जिन अक्षरों को हम पढ़ते या लिखते हैं, वे कब बनाए गए, कहाँ बने और किसने बनाए, यह जानना भी ज़रूरी है। तो इसलिए इस पाठ के माध्यम से यही बताया जा रहा है कि हमको ये जानना आवश्यक था कि अक्षरों का ज्ञान कब से शुरू हुआ, किस प्रकार से मानव पहले अक्षरों के ज्ञान के पहले एक दूसरे से अपने मन के भाव प्रकट करता था, जो भी उसको सोच रहा है वो बोलता था। तो इसके बारे में भी हमने जाना और अक्षरों के विषय में जाना कि उसका महत्व क्या है और वो हमारे लिए किस प्रकार से सहायक है। तो धन्यवाद, आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ेंगे। क्वेश्चन आंसर आपको पीडीएफ फाइल में उपलब्ध हो जाएंगे।